नमस्कार आप देखने हैं टुड़े 24 यूजर मैं हूँ आपके साथ साखशी निर्वान पुलिस और एस्पी देहात के शव कुमार भी मौके पर पहुंचे पुलिस ने घटना की जानकारी ली मरने वाला यूवक संगीत सोम सेना की प्रदेश अध्यक्ष सचिन खटी का ममेरा भाई था पडोस की रहने वाली लड़की के भाईयों ने यह घटना की है लड़की भी गंभीर है जिसे इस्पताल ले जाए या आपको बता दे कि मेरट के सरधना कजबे में गढ़ी खटीकान मौला निवासी जैकी और फुपटवारी 25 साल पुत्र हुकम सिंग अपने परिवार के साथ रहता था जैकी आठ दिन पहले पढ़ोस की रहने वाल यूवती आचल को ले गया था, यूवती के परिवार को पता चला कि दोनों ने लाव मैरीज कर ली है, इसके बाद से लडकी पक्ष के लोग धमकी देते थे, सोंवार सुबाल लडकी के परिजनों ने जैकी को पहले उसके घर में गुसकर पीटा, उसके बाद सीने से साठा कर गौली मारी, ख गटना के बाद हत्या करने वाले फरार हो गए हमलावर भी पडोस के ही रहने वाले हैं। पूरे मामले में सर्धना शेतर सबसे समेधन शील है। मेरट से 25 किलोमीटर दूर सर्धना कजबे में यह वारदात हुई है। जहां लड़की के भाई अंशु ने अपने भाई के साथ मिलकर हत्या की है। गायल आंचल की हालत नाजुक है जिसे अस्पिताल में भरती क्या गया। मेरे बच्चे मेरे बच्चे कोल मेरे बच्चे का चुरी चला दी गले पर घरी मार दिया अपने दुकान बजा रहा था है। मेरे घर पर आमना बढ़ दिया। अच्छा पूरा मामना बताओ क्या हुआ। मेरे जैसे वो दुकान बजा दा तो मोट चला के पानी पी रहा था। इतने ही आगी है कि मैं तो कमरे के गेट में खड़ी अपने चोट जैसे बाला कुछ दो तीन महिने का बाला के मेरा उसा लेकर में गोदमा खड़ी थी। इतने आए चुरी और भुगदे लेकर निया इनोंने गो करा। अब मेरी चोटी नंद थी घर पे तो वो डॉक्टरी करवाने गई है। इसमें जो मिर्तक है इसकी इसने कुछ समय पहले परिवार एक लंब मेरेज किया था तो जो लड़की हैं उसके जो भाई हैं उनके द्वारा ये घटना कारित की गई है। जो अभ्युक्त है उसकी ग्रिफ्तारी कर ली गई है, असलाव रामत कर लिया गया है। अभ्यक को तहरीर के अधार पर भी मुकदमा पंजिकरत कर जेल भेजा जाएगा, अगरी माधानी करवाई की जा रही है। झाल